इस प्रार्थना को करके यीशू वो अपने चेलों के साथ कि द्रोन ना लेके पार गया उस थान पर एक बारी थी जिसमें यीशू और उसके चेले गए यहूदा उसका पकड़वाने वाला वो जगह जानता था क्योंकि यीशू अपने चेलों के साथ वहां जाया करता था तब यहूदा सैनिकों के एक दल को और प्रधान याजकों और फरीसियों की ओर से प्यादों को लेकर दीपकों और मशालों और हत्यारों को लिए हुए आया यीशू वो सब जानता था जो उसके साथ होने वाला था तो वो आगे बढ़ा और उनसे पूछा वो कौन है जिसे तुम ढूमते हो यीशू नासरी को यहूदा जो पकड़वाने वाला था उनके साथ था जब यीशू ने उससे कहा वो मैं हूँ तो वो पीछे हट कर भूमी पर गिर पड़े यीशू ने फिर उनसे पूछा तुम किसको ढून रहे हो यीशू नासरी को मैं तो तुम से कह चुका हूँ कि मैं हूँ यदि मुझे ढूमते हो तो इन्हें जाने दो ये इसलिए पूरा हुआ कि वो वचन पूरा हो जो उसने कहा था जिन्हें तुने मुझे दिया उनमें से मैंने एक को भी नहीं खोया तब शमोन पत्रस ने तलवार जो उसके पास थी खीची और उससे महायाजक के दास का कान उड़ा दिया उस दास का नाम था मल्खुस अपनी तलवार म्यान में रखो जो कटोरा पिता ने मुझे दिया है क्या मैं उससे ना पियू तब सैने को और उनके सूबेदारों और यहूदियों के प्यादों ने यीशु को पकड़ कर बांध लिया और पहले उसे हन्ना के पास ले गए क्यूंकि वो उस वर्ष के महायाजक कैफा का ससुर था यह वही कैफा था जिसने यहूदियों को सलहा दी थी कि हमारी लोगों के लिए एक पुरुष का मरना अच्छा है शमोन पत्रस और एक दूसरा चेला यीशु के पीछे हो लिए ये चेला महायाजक का जाना पहचाना था इसलिए वो यीशु के साथ महायाजक के आंगन में गया परंतु पत्रस बाहर द्वार पर खड़ा रहा तब वो दूसरा चेला जो महायाजक का जाना पहचाना था बाहर निकला और द्वार पालक से कहकर पत्रस को भीतर ले आया कहीं तू भी इस व्यक्ति के चेलों में से तू नहीं है नहीं, मैं नहीं हूँ दास और प्यादे, जाडे के कारण कोईले धत्का कर खड़े आग ताप रहे थे और पत्रस भी वहाँ जाकर उनके साथ आग तापने लगा तब महायाजक ने यीशू से उसके चेलों के विशय में और उसके उबदेश के विशय में पूछताच की तब यीशू ने उत्तर दिया मैंने संसार से खुल कर बाते की है मेरे सारे उबदेश आराधना लयो और मंदिरों में किये जहां सारे लोग इकठा हुआ करते थे मैंने कोई भी बात गुप्त में नहीं की है तो फिर तू मुझसे क्यों पूछता है सुनने वालों से तू पूछताच कर उनसे पूछ consult मैंने क्या कहा वे जानते हैं जो मैंने कहा है क्या तो इस प्रकार मायाजक कोटर देगा तो मुझे क्यों मारते हो तब हन्ना ने उसे बंधे हुए कैफा महायाजक के पास भेज दिया तब तक शमोन पत्रस आग दाप रहा था तब लोगों ने उससे पूछा कहीं तू भी उसके चेलों में से तो नहीं है? नहीं, मैं नहीं हूँ पत्रस ने इंकार किया महायाजक का एक दास जो उसके कुटुम से था जिसका कान पत्रस ने काट डाला था बोल उठा क्या मैंने तुझे उसके साथ बारी में नहीं देखा था? नहीं और तुरंद मुर्गे ने बांग दी जब भोर का समय था येशु को कैफा के पास से गवर्नर के किले मिले गए येहूदी किले के भीतर नहीं जाना चाहते थे क्यूंकि वे अपने आपको शुद बनाए रखना चाहते थे ताकि फसह का भोजन खा सकें तब पिलातुस उनके पास बाहर निकलाया और कहा तुम इस व्यक्ति पर क्या रोब लगाते हो यदि उसने अपराध नहीं किया होता तो हम उसे तेरे पास नहीं लाते तुम ही इसे ले जाकर अपनी विवस्था के अनुसार उसका न्याय करो हमें अधिकार नहीं कि किसी का प्राण ले ये इसलिए हुआ कि यीशु की वो बात पूरी हो जो उसने ये संकेत देते हुए कही थी कि उसकी मृत्यू कैसी होगी तब पिलातुस फिर किले के भीतर गया और यीशु को बुलाया क्या तु यहुदियों का राजा है क्या ये प्रश्ण तेरी और से है या किसी दूसरे ने मेरे विशे में तुझसे कहा तु क्या सोचता है मैं यहुदि हूँ तेरी ही जाती और प्रधान याजकोंने तुझे मेरे हाथ साथ है तुने क्या किया है मेरा राज्य इस संसार का नहीं है यदि मेरा राज्य इस संसार का होता, तो मेरे सेवक लड़ते कि मैं यहुदियों के हाथ सौपान ना चाहता परन्तु, मेरा राज्य यहां का नहीं है तो क्या तू राजा है? तू कहता है कि मैं राजा हूँ मैंने इसलिए जन्म लिया और इसलिए संसार में आया हूँ कि सत्य की गवाही तू जो कोई सत्य का है मेरी सुनता है और सत्य क्या है फिर पिलातोस यहुदियों के पास निकल गया और उनसे कहा मैं तो उसमें दंड देने योग्या कोई दूश नहीं पाता पर तुम्हारी ये रीती है कि मैं फसा में तुम्हारे लिए एक व्यक्ति को छोड़ दूँ क्या तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए यहुदियों के राजा को छोड़ दूँ तब उन्होंने फिर चिला कर कहा बड़्याओ उन्हारे थेटार्ने मतपा कृपकी अ… बड़बाबाब रा Filmos झाल, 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 झाल